बेटा जी एक काम करते हैं इस वीडियो में, एक हमने बीकर जैसा ले लेना है जिसमें कुछ पानी डाल देते हैं। इसे पानी से भर दिया। और हमारे टीचर जी थे कौन? मछली। मछली जल की रानी है, वो यहाँ डाल दी, राइट। अब इससे पूछा हमने कि भाई बताइए आपको कितना लिक्विड Pressure फील हो रहा है, तो उसने हमें सही जवाब दिया था। उसका फॉर्मूला है, डेंसिटी बताओ इस पानी की, जी से मल्टीप्लाई करो, आगे जितनी हाइट पर या डेप्थ पर मैं हूँ उससे मल्टीप्लाई कर दो। हम लिक्विड Pressure समझ गए। अब एक प्रॉब्लम आती है, ये मछली बोलती है कि पता है एक्चुअल में, एक्चुअल में मुझे इससे ज़्यादा Pressure फील हो रहा है। जो भी आपने कैलकुलेट किया है, मान लीजिए 50, ये कैलकुलेट किया हमने, इनकी वैल्यूज डाली तो आया 50 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। मान लीजिए, ये जस्ट एग्जाम्पल है समझने के लिए। मान लो इसको लिक्विड Pressure इतना फील हो रहा है, बट ये बोल रही है पता है एक्चुअल कितना है, एक्चुअल मेरे पे 60 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का है, ये 10 कहाँ से बढ़ रहा है? अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि मछली का लिक्विड Pressure तो 50 है, तो 50 ही होना चाहिए। तो मछली मुझे एक हिंट देती है, देखो एक और फ्लूइड आप मिस कर गए। मैं बोल रहा हूँ यहाँ तो कोई फ्लूइड नहीं है, हमने तो ये रखा हुआ है ऐसे धरती पे, राइट। यहाँ क्या चीज़ मिस हो रही है? बोले पानी फ्लूइड है, हाँ। दूसरी फ्लूइड क्या होती है? दूसरी फ्लूइड होता है हमारी गैसेस, उनको भी फ्लूइड बोलते हैं। तो यहाँ कोई गैस है? यहाँ तो कुछ नहीं दिख रहा। सर एयर में क्या है? ऑक्सीजन होता है, नाइट्रोजन होता है, वो क्या है? गैसेस हैं। हाँ, तो ये पानी के ऊपर जो हम मिस कर गए फ्लूइड, क्यों? क्योंकि बेटा ये दिखती नहीं है, एयर ट्रांसपेरेंट होती है। जो भी गैसेस एयर बना रही हैं हमारी, उनका कोई कलर नहीं है, तो हमें दिखता नहीं है, तो मिस हो जाता है। तो जिस तरह से बेटा ये पानी Pressure डाल रहा है, क्या ये जो बाहर की एयर है वो Pressure नहीं डालेगी इस पानी पे? तो यस, यहीं से आ रहा है हमारा एडिशनल 10 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ये वैल्यू एक्चुअल नहीं है, मैं समझाने के लिए कर रहा हूं कि ऊपर से Pressure कितना लग रहा था, 10 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। लिक्विड Pressure कितना था, 50। तो अब हम कह सकते हैं टोटल Pressure कितना होगा, वो होगा एलपी लिक्विड Pressure प्लस ये ऊपर वाले Pressure को क्या बोलें, एयर Pressure नहीं, एक और अच्छा वर्ड है इसके लिए, एटमॉस्फेरिक Pressure बोल दो इसे, एटमॉस्फेयर का एटमॉस्फेरिक Pressure। तो सही बात है, टोटल Pressure जो है वो तो ज़्यादा ही होना है, राइट। तो इस तरह से हम टोटल Pressure डिफाइन करते हैं।
जाने से पहले एक डाउट ले लेते हैं। देखिए अभी मछली यहाँ पर है, अब ये बोलती है मछली कि मैं देखो नीचे चली जाती हूँ, हाइट बढ़ा देती हूँ, राइट। तो मान लो नीचे देखा हमने Pressure कितना है, वो निकला 60 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का। क्यों बढ़ गया होगा सर? रो सेम रहा जी, बट सर एच चेंज कर दिया ना, एच डेप्थ बढ़ गई, तो ठीक है लिक्विड Pressure बढ़ा। टोटल Pressure पे क्या फर्क पड़ेगा? अब कितना होगा टोटल Pressure? सिंपल है, अब क्या हो जाएगा टोटल Pressure? 60 प्लस एटमॉस्फेरिक Pressure कितना है, 10 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का, 70 हो जाएगा। पहले क्या हो रहा था 50 प्लस 10, अब क्या हो रहा है 60 प्लस 10, यानी कि ये जो Pressure ऊपर पड़ रहा है ना, ये हर जगह सेम पड़ेगा। जब मैं ये चीज कॉन्सेप्ट पढ़ता था तो मुझे ये डाउट बहुत आता था, मुझे ऐसा लगता था एटमॉस्फेयर तो यहीं डालेगा ना Pressure ना, ये नीचे क्यों चले जाएगा। इसके लिए हमारे पास एक साइंटिस्ट आते हैं जो ये सभी डाउट हमारे क्लियर करते हैं, जिनका नाम है पास्कल। ये ये बताते हैं कि अगर यहां पर 10 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है तो हर जगह 10 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बढ़ जाएगा, हर जगह सेम वैल्यू बढ़ जाएगी। यहां अगर और नीचे चले जाता 70 तो अब वहां पर हो जाएगा 80। ये Pressure ट्रांसमिट हो जाएगा, ट्रांसमिट हो जाएगा इक्वली, बराबर। अब इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे।